Hello friends, Anoop study zone में आप लोग का स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग दिसंबर मंथ का जो पहले वीक का महत्वपूर्ण CURRENT AFFAIRS है उसके बारे में देखेंगे। चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन है, बैलेन बैलोन डी ओर 2021 के विजेता कौन है? तो बैलन डी ओर जो पुरस्कार होता है वह फुटबॉल के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के रूप में दिया जाता है और यह पुरस्कार अब की बार 2021 के लिए मिला है लियोनेल मेसी को। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। जबकि ऑप्शन सी की बात करें जियान लुइगी डोनारुम्मा को, तो इन्होंने जो है सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर के लिए यसिन ट्रॉफी का पुरस्कार जीता हुआ है। और रॉबर्ट लेवांडोव्स्की इनको जो है स्ट्राइकर ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट प्रश्न है, व्हाइट लेबल एटीएम क्या है? व्हाइट लेबल एटीएम आपको ऑप्शन में दिया है, सरकारी बैंकों द्वारा संचालित होता है कि भारत सरकार द्वारा संचालित, एसबीआई द्वारा संचालित कि गैर बैंकिंग जो है संस्थाओं द्वारा संचालित होता है। देखिए, जो एटीएम संचालित होते हैं दो टाइप के एटीएम होते हैं, एक व्हाइट लेबल होता है और एक जो होता है ब्राउन लेबल एटीएम। जो हमारे बैंक, सरकारी बैंक हैं, वे जो एटीएम संचालित करते हैं, जो बैंक हैं जो एटीएम संचालित करते हैं उनको ब्राउन लेबल एटीएम कहा जाता है। जबकि जो गैर बैंकिंग संस्थाएं हैं वे व्हाइट लेबल एटीएम संचालित करती हैं। अब ये प्रश्न यहाँ पे इसलिए बना हुआ है क्योंकि एक भारत की कंपनी है इंडिया वन पेमेंट्स, यह जो है अभी दस हज़ार वाइट लेबल एटीएम स्थापित करने वाली कंपनी बन गई है। हालांकि इसके पहले एक कंपनी और थी, लेकिन यह दूसरी कंपनी इंडिया वन पेमेंट्स जो है वाइट लेबल एटीएम स्थापित करने वाली कंपनी बन गई। तो आपसे प्रश्न बन सकता है कि हाल ही में कौन सी ऐसी कंपनी है जो है दस हज़ार वाइट लेबल एटीएम स्थापित करने वाली कंपनी बनी, तो उसका आंसर होगा इंडिया वन पेमेंट्स। नेक्स्ट प्रश्न है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व एड्स दिवस प्रत्येक वर्ष एक दिसंबर को मनाया जाता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। और अब की बार जो विश्व एड्स दिवस की थीम थी वह थी असमानताओं को ख़त्म करो, एड्स ख़त्म करो और महामारी ख़त्म करो, ये थीम थी। तो विश्व एड्स दिवस प्रत्येक वर्ष एक दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, ड्रीम सेंड्रा पुनेला मेसन किस देश की पहली राष्ट्रपति बनी है? तो इसका सही उत्तर होगा बारबाडोस। और बारबाडोस यह जो है सबसे नम, दुनिया का सबसे नया गणराज्य है। अगर आपसे पूछता है दुनिया का सबसे नया गणराज्य कौन सा बना है तो बारबाडोस।
और इसकी पहली जो है राष्ट्रपति बनी है डेम सैंड्रा प्रुनेला मेसन। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में शिवशंकर मास्टर का निधन हो गया है, वे थे। ऑप्शन है कोरियोग्राफर, फोटोग्राफर, शतरंज खिलाड़ी, प्रसिद्ध क्रिकेट कोच। इसका सही उत्तर हो जाएगा कोरियोग्राफर। शिवशंकर मास्टर एक प्रसिद्ध कोरियोग्राफर थे। इन्होंने मगाधीरा मूवी के लिए सर्वश्रेष्ठ कोरियोग्राफर का जो है राष्ट्रीय अवार्ड भी जीता हुआ था। इनका हाल ही में निधन हो गया। इस पर इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग यानी ईडब्ल्यूएस श्रेणी के लिए आरक्षण के मानदंडों की समीक्षा करने के लिए तीन सदस्यीय समिति का गठन किया है। इसके अध्यक्ष कौन हैं? तो जो एक कमेटी गठित की गई है उसमें बी के मल्होत्रा, संजय सान्याल और अजय भूषण पांडे तीनों लोग शामिल हैं। तो तीनों सदस्यों का पहला तो नाम याद रखना है और इसका अध्यक्ष अगर पूछे तो अजय भूषण पांडे। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, जबकि वीरेंद्र कुमार हमारे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, रोपवे सेवा शुरू करने वाला पहला भारतीय शहर कौन बना? तो जो वाराणसी है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। वाराणसी का एक कैंट रेलवे स्टेशन है, वहाँ से गोदौलिया एक स्थान है, उसके बीच तीन दशमलव चार पाँच किलोमीटर की जो है आपका रोपवे सेवा शुरू किया जा रहा है। इसके लिए लगभग चार हज़ार करोड़ रुपए से अधिक का जो है परिव्यय निर्धारित किया गया है। इसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों जो है इस व्यय को उठाएंगे, जिसमें 80% हिस्सेदारी केंद्र सरकार की है और राज्य सरकार की 20। अगला प्रश्न है, डेमोक्रेसी पॉलिटिक्स और गवर्नेंस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ऑप्शन में है ए सूर्यप्रकाश, वेंकैया नायडू, मनोज कुमार मागो, पंकज कुमार सिंह। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। इस डेमोक्रेसी पॉलिटिक्स और गवर्नेंस पुस्तक को जो है वेंकैया नायडू के द्वारा इसको विमोचित किया गया है और इसके लेखक जबकि है डॉक्टर ए सूर्यप्रकाश। बात करें मनोज कुमार मागो की, तो मनोज कुमार मागो को अभी हाल ही में राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज, राष्ट्रीय रक्षा कॉलेज का जो है नया अध्यक्ष, नया प्रमुख नियुक्त किया गया है। और पंकज कुमार सिंह की बात करें तो पंकज कुमार सिंह जो है बीएसएफ के महानिदेशक हैं, ये बीएसएफ के महानिदेशक हैं और अभी बीएसएफ ने अपना जो है सत्तावनवां स्थापना दिवस मनाया है एक दिसंबर को। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के अंदरूनी और ग्रामीण इलाकों में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए स्ट्रीट परियोजना की शुरुआत की गई है? तो इस परियोजना की शुरुआत जो है केरल राज्य में की गई है। इस परियोजना का उद्देश्य यात्रियों के सामने केरल राज्य की विशेष पहचान प्रस्तुत करना है। बात करें केरल की, तो केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम। केरल राज्य के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हैं और केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनराई विजयन।
नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में किस बैंक ने वित्तीय सहायता प्रदान करके महिला उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए उषा इंटरनेशनल लिमिटेड के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? इसका सही उत्तर हो जाएगा option A, State Bank of India. और यह जो है महिला उद्यमियों के बीच एक नया तालमेल लाएगा और समग्र विकास की ओर ले जाएगा। एसबीआई ने इस रिश्ते को जो है नाम दिया है नवचेतना। भारतीय स्टेट बैंक की बात करें तो इसकी जो है स्थापना 1 जुलाई 1955 को हुई थी। स्टेट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में है। और इस समय अगर इसके अध्यक्ष की बात करें तो इसके अध्यक्ष हैं दिनेश कुमार खरा। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन एक दिसंबर, दो दिसंबर, तीन दिसंबर, चार दिसंबर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, दो दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दास प्रथा उन्मूलन दिवस मनाया जाता है। और दो दिसंबर के दिन ही राष्ट्रीय प्रदूषण दिवस भी मनाया जाता है, ये भी आप याद रख सकते हैं, राष्ट्रीय प्रदूषण दिवस। और इसके अलावा दो दिसंबर को ही विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस भी मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, Naoroji pioneer of Indian nationalism पुस्तक के लेखक कौन हैं? ऑप्शन है दीनदयाल पटेल, बी प्रवीण राव, नरोत्तम सेक्सरिया और डॉक्टर ईश्वर प्रकाश। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option A, Dinyar Patel. Naoroji pioneer of Indian nationalism की पुस्तक के लेखक दिनयार पटेल हैं। डॉक्टर ईश्वर प्रकाश के बारे में हम लोग पीछे पढ़ ही चुके हैं। और बी प्रवीण राव की बात करें तो इन्हें जो है सातवां एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार दिया गया है। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार सातवां, जो कि 2017 से 19 की अवधि के लिए दिया गया है, डॉक्टर प्रवीण राव को दिया गया है। और नरोत्तम सेक्सरिया की भी एक पुस्तक आई है, उसका भी आप नाम याद सकते हैं, द अंबुजा स्टोरी. पूरी पुस्तक का नाम है the Ambuja story, how a group of ordinary man created an extraordinary company. अगला प्रश्न है, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के world wide cost of living index 2021 के अनुसार दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा है? यानी जहां पर रहना सबसे महंगा हो, हो वह शहर कौन सा है? तो इसका सही उत्तर होगा option A, Israel. Tel Aviv जो है इजराइल में है। यह रहने के हिसाब से दुनिया का सबसे महंगा शहर इसको घोषित किया गया है इस इंडेक्स के अनुसार, इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के। और पेरिस सिंगापुर को जो है संयुक्त रूप से दूसरा स्थान दिया गया है। जबकि बात करें दमिश्क या सीरिया में है, यह जो है इसको सबसे सस्ता शहर, सबसे सस्ता शहर इसे दमिश्क को दिया गया है। अब बात करें ई आई यू की, यानी इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट की, इस, इसकी स्थापना 1946 में की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वह है लंदन में।
अगला प्रश्न है, हाल ही में नागालैंड ने अपना उनसठवां स्थापना दिवस मनाया है। नागालैंड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? नागालैंड की स्थापना एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को हुई थी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। नागालैंड की बात करें तो नागालैंड की राजधानी है कोहिमा और इसके सीएम हैं नागालैंड के नेफ्यू रियो और नागालैंड के राज्यपाल कौन हैं? जगदीश मुखी। अगला प्रश्न है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मद्रास यानी आईआईटी मद्रास जो है उस उसका एक इंक्यूबेटेड स्टार्टअप गुवी है, इसने जो है किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ऑप्शन है स्मृति मंधाना, संजय दत्त, हरमनप्रीत कौर या इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर हो जाएगा स्मृति मंधाना। जबकि संजय दत्त की बात करें तो संजय दत्त को अरुणाचल प्रदेश के पचासवें वर्ष समारोह के लिए ब्रांड एम्बेसडर के रूप में जो है इसको शामिल हुए हैं संजय दत्त। अगला प्रश्न है, हाल ही में मैगडेलेना एंडरसन किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, स्वीडन की। मैगडेलेना एंडरसन स्वीडन की जो है पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। स्वीडन की बात करें, इसकी संसद को क्या कहा जाता है? रिक्सडैग। रिक्सडैग इसमें। और स्वीडन की राजधानी क्या है? स्वीडन की राजधानी है स्टॉकहोम। और स्वीडन की मुद्रा क्या है? Swedish krona. अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक ने रिलायंस कैपिटल लिमिटेड के बोर्ड को भंग करके निम्नलिखित में से किसे प्रशासक नियुक्त किया है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, नागेश्वर राव। विश्व विकलांग दिवस कब मनाया जाता है? विश्व विकलांग दिवस ऑप्शन है एक दिसंबर, तीन दिसंबर, पाँच दिसंबर, सात दिसंबर। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, विश्व विकलांग दिवस प्रत्येक वर्ष तीन दिसंबर को मनाया जाता है। और अब की बात जो वर्ष 2021 का विषय है वह है विकलांग व्यक्तियों का नेतृत्व और भागीदारी, यानी leadership and participation of persons with disabilities. Leadership and participation of persons with disabilities. Next प्रश्न है, हाल ही में जी ट्वेंटी ट्रोइका भारत में, भारत जो है जी ट्वेंटी ट्रोइका में शामिल हो गया है। भारत के साथ अन्य दो देश कौन से हैं? तो जी ट्वेंटी ट्रोइका की बात आप करें तो जो जी ट्वेंटी देश हैं इसमें ट्रोइका में वो शामिल होता है जहां पे इस वर्ष आयोजित किया जाता है जी ट्वेंटी सम्मेलन, अगले वर्ष जो सम्मेलन आयोजित किया जाने वाला होता है और उसके अगले यानी तीन साल, जैसे अभी 2021 में कहाँ पे आयोजन हुआ है, 2022 में कहाँ आयोजन होगा और 2023 में जहाँ आयोजन होगा इन तीन देशों को मिलाकर जो है ये जी ट्वेंटी ट्रोइका बनता है। तो अभी अब की बार जो है जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ था इटली में, अगली बार होने वाला है इंडोनेशिया में, और 2023 में कहाँ पे होगा? भारत में, यानी इंडिया में। तो ये तीनों देश अब जो हैं इस साल ट्रोइका में शामिल हैं। तो इसका सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? इंडोनेशिया और इटली। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत पर्यटन विकास निगम यानी ITDC, India tourism development corporation, इसका जो है अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर होगा संबित पात्रा, ऑप्शन बी। जबकि जी कमला वर्धन राव को आईटीडीसी का प्रबंध, आईटीडीसी यानी यही भारत पर्यटन विकास निगम का जो है प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। महेश शर्मा जो है भारत पर्यटन मंत्री हैं। अगला प्रश्न है, वर्ल्ड एथलेटिक्स द्वारा woman of the year award से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर होगा Anju Bobby George, option D. World athletics द्वारा वुमन ऑफ द ईयर का अवार्ड अंजू बॉबी जॉर्ज को दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले के चालीसवें संस्करण में किस राज्य ने स्वर्ण पदक जीता है? तो अभी केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा दिल्ली में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का जो है चालीसवें संस्करण का उद्घाटन किया गया है। इसमें स्वर्ण पदक जो है बिहार राज्य को उसके मधुबनी मंजूषा कला, टेराकोटा, हथकरघा और राज्य के जो अन्य स्वदेशी उत्पाद हैं जैसे हस्तशिल्प के माध्यम से राज्य की कला और सांस्कृतिक समृद्धि का प्रदर्शन करने के लिए ये स्वर्ण पदक पुरस्कार दिया गया है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, बिहार। जबकि उत्तर प्रदेश और झारखंड ये जो दो राज्य हैं अब के बार के फोकस राज्य है। तो पूछ लेगा कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले का जो चालीसवें संस्करण का फोकस राज्य कौन है? उत्तर प्रदेश और झारखंड। जबकि भागीदारी राज्य जो है वह आपका बिहार है, ये भागीदारी राज्य है और ये उत्तर प्रदेश और झारखंड फोकस राज्य हैं इस सम्मेलन के। अगला प्रश्न है, हार्नबिल महोत्सव का संबंध किस राज्य से है? तो इसका सही उत्तर कौन सा होगा? ऑप्शन सी, नागालैंड। हार्नबिल महोत्सव नागालैंड में जो है मनाया जाता है और इसको जो है त्योहारों का त्यौहार भी कहा जाता है। वालमार्ट और फ्लिपकार्ट ने एमएसएमईज को समर्थन देने के लिए किस राज्य के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वालमार्ट और जो है फ्लिपकार्ट ने अभी फिलहाल तत्कालीन जो बात करें तो मध्य प्रदेश के साथ समझौता किया है। हालांकि इसके पहले तमिलनाडु के साथ भी ये वालमार्ट और फ्लिपकार्ट एमएसएमईज को समर्थन देने के लिए समझौता कर चुके हैं। तो इसमें तो दो उत्तर हो जाएगा, लेकिन तत्कालीन की बात करें अभी दिसंबर में तो मध्य प्रदेश के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, वाशिंगटन डीसी। अभी गीता गोपीनाथ जो भारतीय मूल की हैं, वे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ की जो है नंबर दो यानी दूसरे नंबर की सबसे बड़ी जो है अधिकारी बनी है। इसके पहले ये आईएमएफ की ही जो है चीफ जो है इकोनॉमिस्ट बनने वाली पहली महिला बनी थी। उसके बाद उस पद से रिटायर होने के बाद अब उन्होंने जो है आईएमएफ के सेकंड अधिकारी, सेकंड हाईएस्ट अधिकारी के रूप में पदभार को ग्रहण किया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य की पुलिस को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option D, Himachal Pradesh. Himachal Pradesh police को जो है प्रेसिडेंट कलर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। हिमाचल प्रदेश के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? राजेंद्र विश्वनाथ, राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर। नेक्स्ट प्रश्न है, संचार मंत्रालय के तहत कार्यरत अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ और दूरसंचार विभाग ने एक संयुक्त साइबर ड्रिल 2021 का आयोजन किया है और इस अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ का मुख्यालय आप जो है आपसे पूछा हुआ है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, जेनेवा। अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार का हेडक्वार्टर जो है जेनेवा में है। अभी भारत का जो संचार मंत्रालय है और अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ ने जो है एक साइबर ड्रिल का आयोजन किया है। इसका उद्देश्य भारत की साइबर सुरक्षा की तैयारी में जो है सुधार करना है। अगला प्रश्न है, बंगाल की खाड़ी में आने वाले नए चक्रवाती तूफान का नाम जवाद दिया गया है। अभी जो नया आएगा तो उसका नाम जवाद दिया गया है। आपसे पूछा है यह नाम किस देश के द्वारा नामित किया गया है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, सऊदी अरब। जबकि इसके पहले जो गुलाब दिया गया था वह पाकिस्तान के द्वारा दिया गया था। अगला प्रश्न है, दसवीं वार्षिक विश्व सरकारी मॉनिटर रिपोर्ट यानी डब्ल्यू सी एम 2021 में भारतीय किसान सहकारी लिमिटेड को दुनिया की शीर्ष 300 सहकारी समितियों में नंबर एक सहकारी का स्थान दिया गया। तो पहला तो यही याद रखना है कि डब्ल्यू सी एम यानी विश्व सरकारी मॉनिटर रिपोर्ट 2021 में किस कंपनी को शीर्ष स्थान दिया गया है, तो इफ्को को दिया गया है। और आपसे पूछा है कि इफ्को का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। इफ्को का हेडक्वार्टर जो है आपका नई दिल्ली में है। सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट प्रश्न है, असम दिवस के अवसर पर असम की राज्य सरकार ने किस प्रसिद्ध उद्योगपति को राज्य में कैंसर देखभाल में उनके योगदान के लिए सर्वोच्च नागरिक राज्य पुरस्कार असम वैभव पुरस्कार से सम्मानित करने का निर्णय लिया है? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी, रतन टाटा। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन में है दो दिसंबर, चार दिसंबर, छः दिसंबर, आठ दिसंबर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, चार दिसंबर को प्रत्येक वर्ष जो है 2019 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा 4 दिसंबर को बैंकों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में जो है नामित किया गया था और 2020 में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस मनाया गया था।
नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस जिले में राज्य के दूसरे दूरदर्शन केंद्र के अर्थ स्टेशन का उद्घाटन किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, गोरखपुर में अभी उत्तर प्रदेश के दूसरे जो है अर्थ स्टेशन का उद्घाटन किया गया है। आप लोग को कमेंट करके बताना है कि उत्तर प्रदेश का पहला जो है दूरदर्शन का अर्थ स्टेशन कहाँ पर स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में निजी क्षेत्र के किस बैंक ने महिला मित्र प्लस नाम से महिलाओं के लिए एक सुविधा संपन्न बचत बैंक प्रोडक्ट लॉन्च किया है? इसका सही उत्तर हो जाएगा option C, Federal Bank. Federal Bank की बात करें तो फेडरल बैंक का हेडक्वार्टर है अलुवा, केरल में। एशियाई विकास बैंक ने देश की स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार लाने और छात्रों की शिक्षा पर कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रभाव को कम करने में मदद करने के लिए भारत सरकार को कितने ऋण को ऋण की जो है मंजूरी प्रदान की है? ऑप्शन है 100 मिलियन डॉलर, 250 मिलियन डॉलर, 300, 500 मिलियन डॉलर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, 500 मिलियन डॉलर। नेक्स्ट प्रश्न है, समग्र शहरी पुनरुद्धार पर भारत की परियोजना निजामुद्दीन पुनरुद्धार परियोजना ने सांस्कृतिक विरासत संरक्षण 2021 के लिए यूनेस्को एशिया प्रशांत पुरस्कार जीता है। यह परियोजना निम्नलिखित में से किस शहर संबंधित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, नई दिल्ली। निजामुद्दीन पुनरुद्धार परियोजना या हजरत निजामुद्दीन औलिया के चौदहवीं शताब्दी के जो मकबरा बना था उसके आसपास, उसको और उसके आसपास के बीस से अधिक ऐतिहासिक स्मारक हैं, उसको सावधानी पूर्वक बहाली से संबंधित है। इसके लिए जो है दो दो श्रेणियों में इसको पुरस्कार मिला है और पहला है जो है उत्कृष्टता का पुरस्कार, दूसरा संवहनी विकास के लिए विशेष मान्यता का पुरस्कार। नेक्स्ट है, विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है दो दिसंबर, तीन दिसंबर, चार दिसंबर, पाँच दिसंबर। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, पाँच दिसंबर। प्रत्येक वर्ष पाँच दिसंबर को विश्व मृदा दिवस यानी वर्ल्ड सॉइल डे मनाया जाता है और पाँच दिसंबर के दिन ही अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस यानी इंटरनेशनल वॉलंटियर डे मनाया जाता है। और 2021 के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस की थीम थी वह है स्वयंसेवक अब हमारे सामान्य भविष्य के लिए। अगला प्रश्न है, हाल ही में कोनिजेती रोसैया का निधन हो गया है, वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, वे जो है आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ऑप्शन में है अलका उपाध्याय, संजय बंदोपाध्याय, सुदीप कुमार नायक, विनोद दुआ। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, जो एन एच ए आई यानी भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, इसका जो है नया अध्यक्ष अलका उपाध्याय को नियुक्त किया गया है। बात करें संजय बंदोपाध्याय की तो इनको जो है भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और सुदीप कुमार नायक को जो है राष्ट्रीय उत्पादकता परिषद का महानिदेशक बनाया गया है। और विनोद दुआ एक पत्रकार थे, हाल ही में इनका निधन हो गया है। ये भी आप याद रख सकते हैं कि आपसे प्रश्न पूछ सकता है, विनोद दुआ जिनका हाल ही में निधन हो गया, उनका संबंध है पत्रकारिता से। नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में एजाज पटेल टेस्ट की एक पारी में 10 विकेट लेने वाले तीसरे गेंदबाज बने हैं, वह किस देश के लिए क्रिकेट खेलते हैं? ऑप्शन में है England, Pakistan, New Zealand, West Indies. इसका सही उत्तर होगा option C New Zealand. Ajaz Patel Patel जो है न्यूजीलैंड की तरफ से टेस्ट खेलते हैं और अभी हाल ही में इंडिया के साथ जो मैच हो रहा था उन्होंने उसमें इन्होंने एक ही पारी में पूरा दस विकेट लिया है। इसके पहले ऐसा जो है दो क्रिकेट खिलाड़ी और कारनामा कर चुके हैं। पहले जो थे वह जिम लेकर थे, जिम लेकर इंग्लैंड के क्रिकेट खिलाड़ी थे और दूसरा जो यह कारनामा किया था अनिल कुंबले ने किया था, जो कि भारतीय खिलाड़ी थे और इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ यह कारनामा किया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने आम जनता को 2022-23 के बजट के लिए अपने सुझाव साझा करने के लिए हमार आपन बजट नाम से एक वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, झारखंड ने जो है एक पोर्टल लॉन्च किया है हमारा अपन बजट। इसमें जो है वहाँ की पब्लिक अपना सुझाव दे सकती है दो हज़ार बाईस तेईस बजट के लिए। बात करें झारखंड की तो झारखंड के जो राजधानी है वह रांची है और इस समय झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन। और झारखंड की जो राज्यपाल हैं वह हैं द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट प्रश्न है, Cambridge dictionary word of the year 2021 किसे चुना गया है? ऑप्शन है परसिवरेंस, क्वारंटाइन, लॉकडाउन, इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, परसिवरेंस जो है इसको वर्ड ऑफ द ईयर 2021 चुना गया है कैम्ब्रिज डिक्शनरी में, जबकि क्वारंटाइन जो है पिछले वर्ष का था 2020 में। नेक्स्ट प्रश्न है, ओयो होटल एंड होम्स ने निम्नलिखित में से किसे अपना नया रणनीतिक समूह सलाहकार नियुक्त किया है? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, रजनीश कुमार। रजनीश कुमार जो है एसबीआई के पूर्व चेयरमैन थे, इन्हों इन, इन्हें जो है ओयो होटल एंड होम्स ने अपना नया रणनीतिक समूह सलाहकार नियुक्त किया है। रितेश अग्रवाल ओयो होटल के जो है सीईओ हैं। अमिताभ कांत की बात करें तो ये नीति, नीति आयोग के सीईओ हैं।
इन्होंने हाल ही में जेनेसिस इंटरनेशनल, जो कि पूरे शहरी भारत को डिजिटल ट्विन बनाने के लिए अपना अखिल भारतीय कार्यक्रम शुरू किया है, उसके कार्यक्रम के जो है उद्घाटन अमिताभ कांत के द्वारा ही किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने निम्नलिखित में से किसके साथ साझेदारी में देश का पहला stand alone metal debit card, जिसका नाम है फर्स्ट प्राइवेट इनफाइनाइट, लॉन्च करने की घोषणा की है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, वीजा के साथ। वीजा के साथ जो है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने मिलकर भारत के पहले stand alone metal debit card की जो है लॉन्च करने की घोषणा की है। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक की हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस कब मनाया जाता है, यानी इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे? तो यह प्रत्येक वर्ष 7 दिसंबर को मनाया जाता है और इसके लिए जो है 2023 तक के लिए, मतलब 2021, 22, 23 लगातार तीन वर्षों के लिए इसकी थीम एक ही बना के रखा गया है, वैश्विक विमानन विकास के लिए उन्नत नवाचार। वैश्विक विमानन विकास के लिए उन्नत नवाचार 2023 तक के जो है यही थीम होगी अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस की। और 7 दिसंबर के दिन ही जो है राष्ट्रीय सशस्त्र बल दिवस भी मनाया जाता है, जिसे कि भारत का राष्ट्रीय ध्वज दिवस के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, जूनियर हॉकी विश्व कप का खिताब निम्नलिखित में से किस देश ने जीता? अभी जूनियर हॉकी विश्व कप भारत में ही आयोजित किया गया था, भुवनेश्वर उड़ीसा में, और इस जूनियर हॉकी विश्व कप का खिताब अर्जेंटीना ने जीता है जर्मनी को हराकर, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। पहले स्थान पर अर्जेंटीना रहा, दूसरे पे जर्मनी, जबकि तीसरे पर फ्रांस रहा और चौथे पर भारत रहा। नेक्स्ट प्रश्न है, बेंगलुरु स्थित इनोवेटिव फिनटेक कंपनी जो है किनारा कैपिटल ने निम्नलिखित में से किस भारतीय क्रिकेटर को अपना आधिकारिक ब्रांड एम्बेसडर के रूप में साइन किया है? ऑप्शन है जसप्रीत बुमराह, रोहित शर्मा, लोकेश राहुल, रविंद्र जडेजा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, किनारा कैपिटल ने रविंद्र जडेजा को अपने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में साइन किया है, जबकि जसप्रीत बुमराह को यूनिक्स, यूनिक्स जो है एक भारतीय मोबाइल एसेसरीज निर्माण कंपनी है, इसने जो है जसप्रीत बुमराह को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है।
नेक्स्ट प्रश्न है, अमेरिकन मैथमेटिकल सोसाइटी द्वारा ऑपरेटर थ्योरी में प्रथम सिप्रियन फोयस पुरस्कार निम्नलिखित में से किसे सम्मानित किया गया है? तो अमेरिकन मैथमेटिकल सोसाइटी द्वारा जो है पहला ऑपरेटर थ्योरी में सिप्रियन फोयस पुरस्कार जो है दिया गया है। इसमें निखिल श्रीवास्तव जो कि भारतीय मूल के हैं, एडम मार्कस, डेनियल स्पिलमैन, तीनों लोग को जो है यह पुरस्कार दिया गया है। जिसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट प्रश्न है, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा वर्ष 2021 के लिए प्लेयर ऑफ द ईयर किसे चुना गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, विक्टर एक्सेल्सन। पुरुष श्रेणी में जो है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा प्लेयर ऑफ द ईयर जो है विक्टर एक्सेल्सन को चुना गया है, जबकि महिला श्रेणी में ताई जू इंग, ये चीनी ताइपे के खिलाड़ी हैं, इनको महिला श्रेणी में प्लेयर ऑफ द ईयर दिया गया है। विक्टर एक्सेल्सन जो हैं डेनमार्क के प्लेयर हैं, इनको पुरुष श्रेणी में प्लेयर ऑफ द ईयर का अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, लोक सेवा नैतिकता नैतिक भारत के लिए एक खोज, इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? ऑप्शन में है प्रभात कुमार, रचना बिष्ट रावत, गीता गोपीनाथ, नरोत्तम सेकसरिया। तो इसका सही उत्तर होगा प्रभात कुमार। अभी इस पुस्तक को हमारे जो उपराष्ट्रपति हैं एम वेंकैया नायडू, उनके द्वारा इसको जो है लॉन्च किया गया है। और बात करें रचना बिष्ट रावत की, तो इनकी भी एक पुस्तक आई है 1971, charge of Gorkha and other stories, यह जो है रचना बिष्ट रावत की पुस्तक है। गीता गोपीनाथ तो हम लोग पढ़ चुके हैं कि ये आईएमएफ की सेकेंड हाईएस्ट जो है अधिकारी बनी है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आभासी रूप से फिनटेक इन्फिनिटी फोरम पर एक विचार नेतृत्व मंच का उद्घाटन किया। यह जो है इसका पहला संस्करण था। इसमें से जो है देश दिए गए हैं, कौन सा भागीदार नहीं था, ये आपको बताना है। तो इस जो है मंच का जो है भागीदार इंडोनेशिया भी था, दक्षिण अफ्रीका, भारत तथा ही यूनाइटेड किंगडम, ये तीनों इसके भागीदार थे, जबकि ऑस्ट्रेलिया नहीं था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन भी दबा दें, जिससे जो भी वीडियो बने उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।